Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आप सब ठीक ही होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों आज मुझे मूड ही नहीं है मेरा ब्लॉग बनाने का और ये वीडियो बनाने का। तो आज बहुत ही अभी बहुत ही दिन आज मेरे लिए अच्छा नहीं है। तो आज के दिन मेरे पापा गुजर गए थे, तो इसलिए मैं आज ब्लॉग बनाने की इच्छा ही नहीं है। तो वही आज का ही दिन है जहाँ आज की ही तारीख है जो पापा अभी गुजर गए थे। तो अभी मुझे आज ब्लॉग सुबह से अच्छा मूड भी नहीं है और कुछ भी मन भी इधर उधर काम में या कुछ में वीडियो भी बनाने में मन नहीं लग रहा है। तो इसलिए मैं आज वीडियो ब्लॉग नहीं बनाई। तो आज सुबह मैंने ब्लॉग भी नहीं डाली। तो गाइस ये जिनके घर पापा या कुछ नहीं रहते तो उनको पता है कि उन उन पर क्या बीतती है। तो अभी मैं इधर छत के ऊपर आई थी क्योंकि मम्मी घर में है, तो मुझे अभी ऐसे देख के या कुछ भी उनके बस सामने में बात नहीं कर रही थी। मम्मी को याद भी अभी नहीं दिलाई, इसलिए अभी मम्मी को अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं अभी इधर और ब्लॉग बनाने के अभी रीज़न ये भी नहीं है। तो गाइस मुझे ब्लॉग भी नहीं बनाना था, लेकिन अभी क्या करें, रोज़ ब्लॉग डालना ही चाहिए। तो अभी आज ब्लॉग नहीं बनाना चाहती थी, लेकिन अभी पापा गुजर जाने के बाद बहुत ज़्यादा दिक्कत उठानी पड़ती है। तो अभी दूसरों के पापा को देखती हूँ तो ऐसा लगता है कि काश मेरे भी पापा होते तो क्या क्या हो जाता। तो ऐसे बहुत मैं अभी अपने पापा को मिस करती हूँ जब पापा नहीं रहते और घर में पापा या भाई भी नहीं है। तो दिन आज ही दिन और आज के दिन मेरे दीदी का, मेरे चाची के लड़की की शादी भी थी। तो जब शादी और हाँ, एक तरफ खुशी और एक तरफ दुख भी था। तो वो आज का ही दिन है, आज की ही तारीख है, आज मेरे पापा गुजर गए थे। तो एक तरफ बहुत ज़्यादा खुशी और एक तरफ दुख ही दुख था। तो इस दिन ही मेरे पापा गुजर गए थे। मम्मी अभी घर में है, इसलिए मम्मी के सामने मैं ब्लॉग नहीं बनाई। और तो पापा को बहुत मिस करती हूँ क्योंकि पापा जिन घर में पापा नहीं रहते था उन घर की खुशहाली छीन जाती है। तो बहुत दिक्कत उठानी पड़ती है, सब काम सब काम में कुछ भी करना होता है तो सब दिक्कत उठानी पड़ती है। तो दोस्तों जिसके पापा को मैं देखती हूँ, जब पापा स्कूल में भी हम जाते थे तभी हमारे पापा बहुत देर से, मेरी मम्मी को भी बहुत दिक्कत उठानी पड़ी क्योंकि हम छोटे छोटे थे तभी हमको हमारे पापा छोड़ के छोड़ के चले गए। आज के ही दिन मेरे पापा गुजर गए थे। तो आज इसलिए मैं आज ब्लॉग नहीं डाल पाई। तो दोस्त दिन एक ही समय एक ही दिन में एक जगह खुशी खुशी ढेर सारी खुशी और एक तरफ दुख ही दुख एक ही दिन में। तो बहुत सारे मेहमान, ढेर सारे मेहमान भी आए थे और ये पापा भी अभी के सुबह नौ दस बजे तक ठीक थी, उनकी अचानक तबीयत ख़राब हो गई। फिर हम गाड़ी को बुलाए, एम्बुलेंस को बुलाए, ये उनको लेके चले गए। तो फिर हॉस्पिटल से वापस ही नहीं आए पापा। तो हम राह ही देख रहे थे और घर में भी शादी थी तो मेहमान भी बहुत ज़्यादा थी। चाची के घर में शादी थी, उनकी लड़की थी। एक ही तरफ खुशी ही खुशी और पापा भी हॉस्पिटल गए थे। तो हमें लगा कि पापा आएंगे, लेकिन पापा हमको तो चले गए छोड़ के, तो कहाँ से आएंगे। तो ये सब हमारे साथ ही क्यों होता है? पापा भी चले गए और भाई भी छोड़ के चला, तो हम तो गाइस हमारे साथ ही ऐसा क्यों होता है? जब अपने घर में भाई और पापा नहीं रहते तो आज मैं उनको बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अभी जिन जिधर भी देखो उधर भी, जिनके घर में भी पापा रहते उधर रहते, तो गाइस उनको बहुत, और मैं मैं तो बहुत अपने पापा को बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ, बहुत, क्योंकि मुझे पता है कि हमको कितनी दिक्कत होती है जब बाहर जाते हैं या कुछ काम करने के लिए या कुछ भी, सब कुछ काम अभी मम्मी के बाद ही सब भी काम मम्मी और हम सब मिलके सब बाकी जो भी काम करना होता था तो मेरे सिस्टर के साथ ही सब कुछ काम करते थे। तो हमको पता है गाइस कि जब पापा नहीं रहते हैं तो कितनी ज़्यादा दिक्कत उठानी पड़ती है।